अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel Mom's Dishes. आज की रेसिपी है हमारा badam milk. जी आज आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ भी है फ्रेंड्स, मेरा चैनल मोनेटाइजेशन हो गया है अल्लाह के फजल से और आप लोगों के सपोर्ट से और मेरी फैमिली के लोगों की दुआ से मेरा चैनल ना मोनेटाइजेशन हो गया है। और जो जो मुझे सपोर्ट करे हैं, thank you so much for each and every one. मैं दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ फ्रेंड्स आप लोगों का, जो भी मुझे सपोर्ट करे हैं, थैंक यू सो मच। और मेरा ना मोनेटाइजेशन होने के लिए थोड़ा दिक्कत हुआ था, इसलिए मैं मेरा माइंड कूल करने के लिए और थोड़ा एनर्जी के लिए ये मैं badam milk बनाई हूँ, जस्ट जोक कर रही हूँ फ्रेंड्स। और मेरी फैमिली को भी थैंक यू सो मच मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए और इतना दुआ देने के लिए। सो, हम अब रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यह मैंने badam आके 50 ग्राम्स badam ली हूँ मैं, और मैं थोड़ा जल्दी बनाना था इसलिए मैं इसमें गर्म पानी ऐड करती हूँ। गर्म पानी से सोक कर लेती हूँ। आप चाहे तो ठंडा पानी से भी सोक कर सकते हैं। गर्म पानी से सोक करने से एक आधा घंटा बस है हमको टाइम, और ठंडे पानी से सोक करना तो मिनिमम थ्री आवर्स लगता है। और यहाँ देखिए हमारे badam ना भीग गए हैं और इसके ऊपर का जो पील रहता ना, ये पील पूरा हम निकाल देना है और ये पील निकाल के एक साइड पे हम रख देना है। और इसमें से ना एक थोड़े badam आके निकाल के साइड पे रख लेना है, क्योंकि गार्निश के लिए होना है हमको लास्ट में। और दूसरे badam ना एक जार में डाल के और उसमें थोड़ा सा दूध ऐड करके हम इसे अच्छा सा नरम पेस्ट बना लेना है। जी देखिए ऐसा नरम सा हम ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करके एक साइड पे रख देना है। यहाँ मैंने एक आधा लीटर दूध ली हूँ मैं। जी 500 एम एल मिल्क लेके मैं इसे एक उबाल आने तक हम इसे उबाल लेना है। गाढ़ा सा दूध लीजिए। गाढ़ा सा दूध लेने से हमको ना badam milk आके अच्छा टेस्टी रहता है। और यहाँ देखिए हमारा ये दूध ना उबाल आ गया है और इसमें ना थोड़े से केसर ऐड करना है हम। जी थोड़ा सा केसर ऐड करके हम अच्छा सा हम, हम मिक्स कर लेना है। एक दस मिनट के लिए हम ऐसा ही पका लेना है। ऐसा पकाने से ना हमको एक हंड्रेड एम एल दूध कम हो जाता है, क्योंकि अच्छा सा पकने के बाद हमको टेस्ट आता है अच्छा, और कलर भी चेंज होता है और एरोमा भी बहुत अच्छा रहता है केसर ऐड करने से। अब हम जो ग्राइंड कर लेते हैं ना badam का पेस्ट, ये badam का पेस्ट इसमें अब हमें ऐड कर देना है। ऐड करके अच्छा सा हम हिलाते रहना है। जी कंटिन्यूसली हम हिलाते रहना है। ऐसा ही हिलाते हम एक तीन मिनट के लिए हम पका लेना है। जी तीन मिनट के लिए हम अच्छा सा पका लेना है। देखिए हमारा ये दूध भी देखिए गाढ़ा सा हो गया है ना। जी माशाल्लाह टेस्ट भी बहुत अच्छा रहता है। अब हम इसी स्टेज में अब हम इसमें शुगर ऐड करना है। जी चीनी ऐड करना है। शुगर आके मैं वन फोर्थ कप ऐड करती हूँ मैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा शुगर ऐड करने से ना टेस्ट अच्छा नहीं रहता है।
आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिए। और इसमें देखिए आप ऊपर ना थोड़े badam दिख रहे हैं ना जी, ग्राइंड करने के टाइम पे ना थोड़े badam ग्राइंड नहीं हुए हैं, नो प्रॉब्लम, क्योंकि ना ऐसा badam ही है तो भी ना पीने के जब बीच में badam आते हैं तो ना बहुत टेस्टी रहता है। अब इसमें मैं ना थोड़ा अट्रैक्शन के लिए थोड़ा सा एक ड्रॉप आके येलो फूड कलर ऐड करती हूँ, बच्चों के लिए अट्रैक्शन के लिए थोड़ा सा ऐड करी हूँ मैं। अच्छा सा हम एक, एक मिनट के लिए ऐसा ही हिला के हम इसे अब हम सर्व कर देंगे। आप चाहे तो गरम-गरम भी पी सकते हैं या ठंडा करके रेफ्रिजरेटर में रख के भी पी सकते हैं। हमारे घर में ना दो तरह के लोगों भी है पीने के ऐसे। और इसके ऊपर ना थोड़ा सा हम badam ऐसा कट करके गार्निश कर लेना है और थोड़ा केसर ऐड कर देना है अट्रैक्शन के लिए। और देखिए कितना अच्छा है ना माशाल्लाह, माशाल्लाह टेस्ट भी ना बहुत अच्छा आया है। आप ज़रूर ट्राई करिए और आपको ये रेसिपी पसंद आई तो आपके फ्रेंड्स एंड रिलेटिव से ये रेसिपी ज़रूर शेयर करिए। और आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए। और लाइक तो बनता है ना फ्रेंड्स, लाइक तो ज़रूर करिए फ्रेंड्स, और कमेंट भी करके मुझे बताइए। इंशाअल्लाह दूसरे मज़ेदार रेसिपी के साथ जल्दी में मिलेंगे। जब तक दुआ में याद रखिए और ऐसा ही सपोर्ट करते रहिए। अल्लाह हाफिज़।